हेलो एवरीवन, स्वागत है सभी का GD bsc classes में। आज हम लोग bsc 5th semester के अ, पहले पेपर के अंतर्गत, पहली यूनिट के अंतर्गत हम लोग एक टॉपिक पढ़ेंगे जो कि phylum protozoa के अंतर्गत आता है। और यहाँ पर हम लोग Paramecium की बात करेंगे। एक प्रकार का प्रोटोजोन है, आप लोग जानते हैं। अ, Paramecium से अधिकांशतः जो टॉपिक्स हैं वो पूछे जाते हैं। अगर हम लोग पुराने सिलेबस की बात करें तो Paramecium को फर्स्ट ईयर में रखा गया था, लेकिन इस सिलेबस के अकॉर्डिंग जो कि नई education पॉलिसी के अंतर्गत बनाया गया है उसमें भी इसका बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग लेक्चर को। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Paramecium एक प्रोटोजोन है। Paramecium के बारे में जब भी हम लोग बात करते हैं तो कई सारी चीज़ें हमको दिखाई देती हैं। अ, उसके कैरेक्टर्स क्या होते हैं, उसकी, उसमें जो रिप्रोडक्शन होता है वो किस तरीके से होता है, उसकी मॉर्फोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, चाहे वो एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी हो या फिर इंटरनल मॉर्फोलॉजी हो। तो दोनों प्रकार की जो मॉर्फोलॉजी है, चाहे आंतरिक संरचना हो चाहे बाह्य संरचना हो, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज के टॉपिक में मुख्य रूप से हम लोग उसकी, उसका जो क्लासिफिकेशन है, उसका जो वर्गीकरण है और उसकी जो एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी है, बाह्य जो संरचना है, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और एक बात ध्यान रखिए, जैसा कि आपको सर के द्वारा बताया गया था, kd sir के द्वारा बताया गया था कि सारी क्लासेस आने वाली हैं, चाहे वो बॉटनी से रिलेटेड हो या जूलॉजी से रिलेटेड हो, सारी क्लासेस आने वाली हैं। और अभी तक थोड़ा सा टाइम का मैनेजमेंट नहीं बन पा रहा था, इस वजह से क्लासेस नहीं आ पा रही थी, लेकिन अभी आने वाली हैं सारी क्लासेस। और आप बस पढ़ते रहिए और GD bsc classes को सपोर्ट करते रहिए। तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर को हम लोग। देखिए, आज के लेक्चर में हम लोग जो मुख्य रूप से डिस्कस करेंगे वो है आपका Paramecium का क्लासिफिकेशन और एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी, बाह्य संरचना, उसका वर्गीकरण कैसा है और उसकी एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी कैसी है, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। ठीक है, ध्यान रखिए, जो phylum protozoa है उसके अंतर्गत कई सारे जो ऑर्गेनिज्म हैं रखे गए हैं, चाहे वो अमीबा हो, मोनोसिस्टिस हो, कई सारे टॉपिक्स हैं जो कि पुराने सिलेबस के अकॉर्डिंग भी इंपॉर्टेंट थे और अभी भी इंपॉर्टेंट हैं। लेकिन Paramecium के बारे में उसका जो रिप्रोडक्शन है वहाँ से क्वेश्चन बनता है, उसका जो स्ट्रक्चर है, मॉर्फोलॉजी है, चाहे वो एक्सटर्नल हो या इंटरनल हो, दोनों पर क्वेश्चन आता है, वो भी शॉर्ट नोट में। और जब Paramecium का लॉन्ग क्वेश्चन आता है तो तब तो लिखना ही पड़ता है और बहुत इंपॉर्टेंट और अल्टरनेटिव ईयर में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। तो देख लेते हैं यहाँ पर सबसे पहले इसकी हम लोग क्लासिफिकेशन की बात करेंगे, Paramecium के वर्गीकरण की बात करेंगे। देखिए फाइलम क्या है जानते हैं आप लोग, प्रोटोजोआ फाइलम है। आ, सब फाइलम क्या है, सीलियोफोरा है। क्लास क्या है, सीलिएटा है। और ऑर्डर क्या है, जिम्नोस्टोमेटिडा है। और जीनस है Paramecium. जीनस तो आप लोग जानते हैं Paramecium है। और इसकी जो स्पीसीज हम लोग पढ़ेंगे वो है कॉर्डेटम। ठीक है, ध्यान रखिएगा कि Paramecium जो है, Paramecium नॉर्मली रूप से अगर देखा जाए तो उसकी इंडिया में और बहुत सारी फॉरेन कंट्रीज़ में अगर फ्रेश वाटर में जो उसकी पाई जाने वाली स्पीसीज हैं, लगभग दस स्पीसीज ऐसी हैं जो कि फ्रेश वाटर में पाई जाती हैं और बहुत कॉमनली रूप से पाई जाती हैं। लेकिन उनमें से जो इंडिया में मोस्ट कॉमन कॉमन जो स्पीसीज मानी जाती है वो है कॉर्डेटम। कॉर्डेटम एक ऐसी स्पीसीज है इंडिया में, अगर आप किसी भी प्रकार के फ्रेश वाटर के एरिया में जाएंगे तो आपको आसानी से आपको कॉर्डेटम देखने को मिल जाएगा। क्योंकि आपको पता है कि Paramecium एक माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म है जिसको हम लोग अपनी नेक्ड आईज से नहीं देख सकते हैं, तो उनको देखने के लिए स्टडी करना होता है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर क्लासिफिकेशन के अंतर्गत आ, आगे हम लोग इसकी जो है एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी की बात करेंगे। एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी की बात करने से पहले थोड़ा सा हम लोग Paramecium के बारे में जान लेते हैं। देखिए Paramecium क्या है, Paramecium सर्वाधिक सामान्य रूप से पाया जाने वाला प्रोटोजोन में से एक है। नॉर्मली रूप से सबसे साधारण रूप से पाया जाने वाला एक प्रोटोजोन है। आ, इंडिया में आ, खासकर आपको पता है इंडिया की जो क्लाइमेटिक कंडीशन है, टेम्परेट क्लाइमेटिक कंडीशन है और कुछ जो है ट्रॉपिकल कंडीशंस भी पाई जाती हैं। नॉर्मली रूप से ट्रॉपिकल कंडीशंस ही पाई जाती हैं और कुछ एरिया सब ट्रॉपिकल कंडीशंस के भी अंतर्गत आता है। और सब ट्रॉपिकल कंडीशंस या ट्रॉपिकल जो कंडीशंस होती हैं वहाँ पर आप जितने भी फ्रेश वाटर एरियाज देखते हैं वहाँ पर आपको नॉर्मली रूप से Paramecium देखने को मिल जाता है। जैसे कि हम लोग देखिए यहाँ पर बात कर लेते हैं, जो संपूर्ण वर्ल्ड में नदियों, झीलों व तालाबों इत्यादि के फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं। ठीक है, जाहिर सी बात है कि जो Paramecium है वो फ्रेश वाटर प्रोटोजोन है, एक रनिंग वाटर जिसको हम लोग कह सकते हैं, ऐसी कंडीशन में पाए जाने वाला एक प्रोटोजोन है जिसको हम लोग नदियों में देखते हैं, झीलों में देखते हैं और कई सारे अन्य जो छोटे हम लोग जो गांव के एरियाज में जो वाटर रहता है उसको भी हम लोग देखते हैं, वो भी क्या होता है एक फ्रेश वाटर की कंडीशन में आने वाला एक टाइप होता है। तो उसको भी हम लोग यहाँ पर एनालिसिस करेंगे। देखिए लिखा हुआ है नॉर्मली Paramecium कलरलेस होता है, इसका कोई कलर नहीं होता है स्पेसिफिक, लेकिन कुछ यहाँ पर अपवाद भी हैं, जैसे कि व्हाट Paramecium बुरसिया बुरसेरिया में बॉडी ग्रीन कलर का होता है जो इसके बॉडी में पाए जाने वाले ग्रीन एल्गी के कारण होता है। जाहिर सी बात है कि नॉर्मली रूप से जो हम Paramecium देखते हैं वो कैसा होता है, वो जो है कलरलेस होता है, उसका कोई रंग नहीं होता है, रंगहीन होता है। लेकिन Paramecium बुर्सेरिया नाम का जो Paramecium है, इसकी जो स्पीसीज है वो बहुत खास होती है, क्योंकि इसमें जो है एक ग्रीन एल्गी पाया जाता है, जिसके कारण इसका एक स्पेसिफिक कलर हो जाता है। ध्यान रखिए, यहाँ पर सबसे पहले हम लोग एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी की बात करेंगे, क्योंकि वही सबसे इंपॉर्टेंट भाग होता है जब हम लोग प्रिमिटिव तौर पर किसी भी प्रोटोजोन को एनालिसिस करते हैं। एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी को हम लोग बाह्य संरचना कह सकते हैं, जिसमें सबसे पहले हम लोग शेप एंड साइज की बात करेंगे, आकृति और आकार की बात करेंगे। तो Paramecium कैसा होता है? Paramecium एक माइक्रोस्कोपिक यूनिसेलुलर प्रोटोजोन होता है, जिसका बॉडी अस्सी से 350 माइक्रोन लेंथ वाला होता है। ठीक है, Paramecium कैसा होता है? माइक्रोस्कोपिक होता है, सूक्ष्मदर्शी से हमको दे, देखने पर दिखाई देता है। आ, इसकी जो होलिस्टिक बॉडी होती है, पूरी जो इसकी बॉडी होती है वो यूनिसेलुलर होती है, that mean एक कोश की होती है, इसका पूरा बॉडी एक कोश की होता है। ठीक है, लिखा हुआ है कि Paramecium की विभिन्न स्पीसीज में बॉडी की आकृति भिन्न भिन्न होती है। जाहिर सी बात है, आ, कुछ ना कुछ डिफरेंसेस देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि हम लोग यहाँ पर कॉर्डेटम स्पीसीज की बात करते हैं तो यहाँ पर कुछ कैरेक्टर्स जो होते हैं वो कॉर्डेटम स्पीसीज में ही पाए जाते हैं। तो ऐसी जो इसकी जितने भी फ्रेश वाटर स्पीसीज हैं Paramecium की, जो कि लगभग अप्रोक्सीमेट टेन हैं लगभग, उनका कुछ एक स्पेसिफिक साइज होता है, आकार होता है, जो अपने नेचर में खास होता है। लिखा हुआ है, परंतु अधिकांशतः इन, इन इसकी body slipper shaped, sorry spindle shaped अथवा स्लीपर शेप्ड होती है। देखिए, इसकी बॉडी को अगर हम लोग देखें तो दो प्रकार की संरचनाएं हमको दिखाई देती हैं, एक होती है स्पाइंडल शेप्ड और दूसरी होती है स्लीपर शेप्ड। स्पाइंडल शेप्ड का मतलब होता है तर्कुनुमा। तर्कुनुमा इसकी स्ट्रक्चर हमको देखने पर दिखाई देती है और ख़ास प्रकार का एक वर्ड दिया जाता है, जैसे कि हम लोग जिसको स्लीपर कह देते हैं, नॉर्मली रूप से हम लोग घरों में यूज करते हैं जिस चप्पल को, उसकी तरह इसका स्ट्रक्चर दिखाई देता है, जो कि हम लोग अगर इसको इस, इसके स्ट्रक्चर को देखने की कोशिश करें, ये देखिए इसका स्ट्रक्चर हमको एक बिल्कुल चप्पल के समान, एक चप्पल के समान स्ट्रक्चर हमको दिखाई देता है। तो इसी कारण इसको जो है क्या कह दिया जाता है, स्लीपर शेप्ड। ठीक है, आगे देखिए क्या बताया गया है, इसी कारण Paramecium को नॉर्मली स्लीपर एनिमलक्यूल कहते हैं। देखिए दो वर्ड यहाँ पर यूज किए गए हैं, एक होता है स्लीपर और दूसरा है एनिमलक्यूल। तो स्लीपर कहाँ से आया है, चप्पल के समान जो आकृति होती है तो उसको कह दिया गया है स्लीपर शेप्ड।
एनिमलक्यूल का मतलब होता है कि बहुत सारे जो ऑर्गेनिज्म हैं जो आकार में बहुत छोटे हैं, माइक्रोस्कोपिक होते हैं, माइक्रोस्कोप के द्वारा हमको दिखाई देते हैं, उनको एनालिसिस करने के लिए या उनको देखने के लिए हमको माइक्रोस्कोप का यूज़ करना पड़ता है, क्योंकि बहुत छोटे होते हैं, तो उनके लिए एक स्पेसिफिक वर्ड जोड़ दिया गया है एनिमलक्यूल। तो इनको जो है स्लीपर एनिमलक्यूल भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। तो इसको स्लीपर शेप्ड भी कहा जाता है, स्पाइंडल शेप्ड भी कह सकते हैं और स्लीपर एनिमलक्यूल भी हम लोग इसको कह सकते हैं। आगे देखिए बताया गया है Paramecium का अगला एंड गोलाकार होता है। जाहिर सी बात है इसका जो अगला सिरा होता है वो इस तरीके से हमको दिखाई देता है, ये इस तरीके से हमको दिखाई देता है, तथा पिछला एंड थिन व फ्लेक्सिबल व नुकीला होता है। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो Paramecium होता है, Paramecium की अगर हम लोग स्ट्रक्चर को देखें तो ये देखिए इसका जो ऊपरी भाग होता है, ये वाला जो भाग होता है वो क्या होता है, गोलाकार होता है, ठीक है। और निचला भाग क्या होता है, यहाँ से पतला होता चला आता है, फिर यहाँ पर थोड़ा सा नुकीला हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो निचला भाग होता है वो थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होता है। तो ये हमको कैसा होता है, ऊपरी सरफेस पर गोलाकार होता है और निचली सरफेस पर कैसा होता है, नुकीला होता है, ठीक है। और अगर हम लोग पूरी संरचना को एनालिसिस करें तो कैसा हो जाता है, चप्पल के समान हो जाता है, स्लीपर शेप्ड हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर जो इसकी स्ट्रक्चर है उसको एनालिसिस कर लेते हैं। एक्सटर्नल स्ट्रक्चर को लिखा हुआ है, इसकी ऊपरी सरफेस डॉर्सल व निचली सरफेस वेंट्रल सरफेस कहलाती है, ठीक है। दो प्रकार की सरफेस हैं, जो ऊपरी ऊपरी जो सरफेस है उसको डॉर्सल डॉर्सल सरफेस कह दिया गया है और निचली सरफेस को वेंट्रल सरफेस कह दिया गया है। दिखा लिखा हुआ है बॉडी की निचली सरफेस पर एक क्लियर ओरल ग्रूव पाया जाता है तथा यह बॉडी के मध्य पार्ट में डेवलप होता है तथा अगले एंड के लेफ्ट साइड में अरेंज हो जाता है। हम लोग स्ट्रक्चर के बेस पर इस लाइन को समझने की कोशिश करेंगे। देखिए ये जो ऊपरी भाग है इसको हम लोग कह देते हैं डोर्सल सरफेस और जो निचली निचला भाग होता है उसको कह देते हैं वेंट्रल सरफेस, ठीक है। और ये वाला जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है इसको हम लोग कह देते हैं ओरल ग्रूव। एक्चुअल में इसको कह देते हैं mouth region, mouth region, mouth region, ठीक है, माउथ रीजन इसको हम लोग कह देते हैं। ये इसका जो माउथ होता है वो निचली सरफेस की ओर होता है, दैट मीन वेंट्रल सरफेस की ओर होता है, ठीक है। लेकिन ये लगभग मिडिल मिडिल साइज में अरेंज रहता है और यहाँ पर जो इसका ऊपरी भाग होता है वो डोर्सल सरफेस कहलाता है। इसको अगर हम लोग दूसरी भाषा में कहें तो एक होता है ओरल सरफेस और दूसरा होता है एबोरल सरफेस। ओरल सरफेस जो होती है, जिधर ओरल ग्रुप का माउथ होता है या जिधर ओरल ग्रुप का मेन डायरेक्शन होता है उसको हम लोग कह देते हैं ओरल पार्ट, ओरल एरिया, ठीक है। और इसके अपोजिट डायरेक्शन में जो पार्ट होता है उसको हम लोग कह देते हैं एबोरल एरिया, एबोरल एरिया, ठीक है। तो इसको हम लोग डोर्सल पार्ट को हम लोग एबोरल कह सकते हैं और वेंट्रल पार्ट को हम लोग ओरल कह सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पर क्या बताया गया है। देखिए अब यहाँ पर हम लोग दो स्ट्रक्चर्स की बात करेंगे। सबसे पहले पैलिकल की बात करेंगे। पैलिकल एक स्ट्रक्चर होती है और एक जर्नल कैरेक्टर होता है phylum protozoa के मेंबर्स का। तो देखिए लिखा हुआ है Paramecium की सेल की कंप्लीट सरफेस एक पारदर्शी, जिसको हम लोग ट्रांसपेरेंट कहते हैं, फ्लेक्सिबल वाल द्वारा घिरी रहती है, जिसे पैलिकल कहते हैं, ठीक है। एक स्ट्रक्चर होती है जो कि Paramecium को चारों ओर से कवर करे रहती है, उसको हम लोग पैलिकल कहते हैं। और ये ट्रांसपेरेंट होती है, पारदर्शी होती है, फ्लेक्सिबल होती है, लचीली होती है अपने स्ट्रक्चर में, और सबसे इंपॉर्टेंट और खास खास स्ट्रक्चर मानी जाती है अपने नेचर के बेस पर। लिखा हुआ है यह वाल अनेक पॉलीगोनल यूनिट्स द्वारा निर्मित होती है, ठीक है। इसके ये जो पैलिकल होती है वो किसके द्वारा बनी होती है? पॉलीगोनल यूनिट्स के द्वारा या पॉलीगोनल कह सकते हैं एरियाज के द्वारा बनी होती है, ठीक है। लिखा हुआ है प्रत्येक यूनिट के मध्य में मध्य से एक सीलिया डेवलप होता है, अतः Paramecium की कंप्लीट सरफेस सीलिया द्वारा घिरी रहती है। आपको पता है कि जो Paramecium होता है उसको सीलिएटेड प्रोटोजोन कह देते हैं, क्योंकि इसकी पूरी सरफेस जो होती है वो सीलिया के द्वारा घिरी रहती है, इस कारण इसको सीलिएटेड प्रोटोजोन कहा जाता है। आप लोग ध्यान रखिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, लोग पूछ लेते हैं या एग्जामिनर पूछ लेता है कि सीलिएटेड प्रोटोजोन कौन है, तो आप कह देंगे Paramecium. वहीं अगर कोई पूछ ले कि फ्लेजिलेटेड प्रोटोजोन क्या है, तो आप कह देंगे यूग्लीना, क्योंकि उसमें दो फ्लेजिला पाए जाते हैं, आपने देखा है, उसको पढ़ेंगे आप लोग। तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो Paramecium होता है उसमें क्या होता है, पॉलीगोनल यूनिट्स पाई जाती हैं। ये बहुत खास बात है, इसको समझने की अगर हम लोग कोशिश करें तो ये देखिए, ये एक नॉर्मल सा स्ट्रक्चर हम लोग बना लेते हैं एक।
इसमें क्या होता है, पॉलीगोनल यूनिट्स होती हैं। इस तरीके से क्या होती हैं, इस तरीके से यूनिट्स जुड़ी रहती हैं इसके अंदर, या पॉलीगोनल एरिया भी कह सकते हैं इनको हम लोग। इस तरीके से एरियाज अरेंज होते हैं और इनका जो मिडिल पार्ट होता है, ये वाला जो भाग होता है, यहाँ से एक धागे के समान, इस तरीके से धागे के समान एक संरचना निकलती है जिसको हम लोग कह देते हैं सीलिया। और ये जो सीलिया होता है बहुत खास होता है और एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के बेस पर हम लोग सीलिया को भी अभी पढ़ेंगे, क्योंकि सीलिया क्या होता है, सीलिया इसके नेचर को डिफाइन करता है, क्योंकि ये, ये जो है Paramecium एक सीलिएटेड प्रोटोजोन है। देखिए क्या बताया गया है यहाँ पर। तो अब हम लोग बात करेंगे सीलिया की। सीलिया क्या होता है, देखिए लिखा हुआ है, Paramecium एक सीलिएटेड प्रोटोजोन होता है जिसकी कंप्लीट सरफेस पर 10,000 से 14,000 तक सीलिया अरेंज रहते हैं। देखिए अधिकांश स्पीसीज ऐसी होती हैं Paramecium की जिसमें नॉर्मली रूप से 10,000 से 14,000 तक Paramecium पाए जाते हैं, लेकिन कुछ स्पीसीज ऐसी भी होती हैं, कुछ स्पीसीज ऐसी भी होती हैं जिन पर सीलिया की जो संख्या है वो 20,000 तक भी होती है। तो ध्यान रखिएगा सीलिया क्या होते हैं, सीलिया की जो नॉर्मल, अ, अ, संख्या होती है, नंबरिंग होती है, वो 10 से 14,000 तक होती है। आगे देखिए बताया गया है प्रत्येक सीलिया, अ, 10 से 25 माइक्रोन लेंथ वाली माइक्रो थ्रेड्स के समान स्ट्रक्चर होती है। अ, Paramecium की सरफेस पर पाए जाने वाले समस्त सीलिया समान लेंथ वाले होते हैं, परंतु, अ, सीलिया के पिछले, अ, परंतु सेल के पिछले सिरे पर प्रेजेंट सीलिया अधिक लेंथ वाले होते हैं, जिनके ग्रुप को कॉडल टफ कहते हैं। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर बताई गई है इस, अ, टॉपिक के अंतर्गत। देखिए अगर हम लोग स्ट्रक्चर की बात करें तो देखिए ये जो इसका पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है वो सीलिएटेड है। ये देखिए यहाँ पर ये सब सारे सीलिया हमको दिखाई दे रहे हैं और ये आपको जो सरफेस दिखाई दे रहे, दे रही है इसके ऊपर भी सीलिया होते हैं। पूरा जो स्ट्रक्चर होता है Paramecium का वो सीलिया से ढका हुआ होता है। और एक खास बात यहाँ पर यह है कि जो, अ, कॉर्डेटम स्पीसीज हम लोग पढ़ रहे हैं, कॉर्डेटम, अ, जो स्पीसीज हम लोग पढ़ रहे हैं उसके जो, उसका जो वेंट्रल पार्ट होता है, ये वाला जो रीजन होता है, वहाँ पर जो है सीलिया अपने नॉर्मल सीलिया, सीलिया के कंपैरिजन में थोड़ा सा लंबे होते हैं, इस तरीके से थोड़ा सा यहाँ पर लंबे होते हैं और एक ग्रुप में होते हैं। और इस ग्रु-, सीलिया के ग्रुप को हम लोग कह देते हैं कॉडल टफ्ट।
कॉडल टफ्ट, इसको हम लोग कह देते हैं कॉडल टफ्ट। कॉडल का मतलब होता है कि टेल रीजन, एक्चुअल में यहाँ पर टेल रीजन होता नहीं है, लेकिन जो कॉडल वर्ड है वो टेल रीजन को रिप्रेजेंट करता है। और टफ्ट का मतलब होता है ग्रुप, ग्रुप ऑफ सीलिया, यानी कि ऐसा कोई स्ट्रक्चर जिसमें, आ, वेंट्रल रीजन की ओर सीलिया जो है एक ग्रुप में पाए जाते हैं, और ये जो सीलिया होते हैं वो नॉर्मल सीलिया के, सीलिया के कंपैरिजन में थोड़ा सा लंबे होते हैं, लेंथ वाले होते हैं, और ये एक खास कैरेक्टर होता है कॉर्डेटम स्पीसीज का। और जो कॉर्डेटम वर्ड आया है, जो इस स्पीसीज का जो वर्ड आया है वो यहीं से आया है, कॉर्डल टफ्ट से आया है, क्योंकि इसके कॉर्डल रीजन में जो सीलिया होते हैं वो थोड़े से लंबे होते हैं। तो इस प्रकार से हम लोग एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी को देखे हैं, इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक है। और इसके बाद में हम लोग इसकी इंटरनल स्ट्रक्चर को डिस्कस करेंगे। जाहिर सी बात है इंटरनल स्ट्रक्चर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उसमें कई सारे स्ट्रक्चर्स हैं, इसका जो रिप्रोडक्शन है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। और लगभग यहाँ से जो प्रोबेबिलिटी है क्वेश्चंस के आने की, एक से दो क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं। अगर लॉन्ग क्वेश्चन, अ, का टॉपिक यहाँ पर बनता है तो वो आपके लिए बहुत खास हो सकता है, लगभग सात से आठ नंबर का क्वेश्चन आता है। अगर शॉर्ट नोट में आता है तो इसका जो रिप्रोडक्शन है वो बहुत खास होता है, और इसकी मॉर्फोलॉजी यानी कि एक्सटर्नल और इंटरनल मॉर्फोलॉजी को शॉर्ट नोट में पूछा जाता है। ठीक है, तो यहाँ से आपके लिए बहुत खास टॉपिक्स होने वाले हैं। ध्यान रखिए यहाँ पर जो भी क्लासेस आने वाली हैं उसकी अपडेट आपको GD B S C classes के माध्यम से पता चल जाएगी। अगर कोई भी कंफ्यूजन होता है तो आप सर को कॉल करिए, अ, कुलदीप सर को कॉल कर सकते हैं, जिससे कि आपको, अ, kd sir के द्वारा या उनकी टीम के द्वारा आपको सारी चीज़ें, सारी इन्फॉर्मेशन को दे दिया जाएगा। जो भी क्लासेस हैं, जो भी अपडेट्स हैं, वो आपको सारी वहीं पर दी जाएंगी। Thank you so much.